आज मैं आपको घर में झटपट आधे घंटे के अंदर कैसे गुड़ और तिल के लड्डू तैयार करने हैं वो बताने वाली हूँ। आपको गुड़ को अच्छे से कूट लेना है, उसको मैश करके एक साइड रख लेना है। उसके साथ ही मैंने एक किलो तिल ले लिए, सफ़ेद तिल ले लिए, उनको मैंने अच्छे से बीन लिया, उसमें से जितने भी कंकड़ पत्थर थे उनको रिमूव कर दिया है। अब मैं कढ़ाई पे इनको अच्छे से हल्की आँच पे ब्राउन कर लूँगी। जलाने नहीं है, उसका ध्यान में रखना है, इस हिसाब से हमें ब्राउन करने हैं। जब तक ये ब्राउन हुए, मैंने थोड़े से ड्राई फ्रूट्स और ऐड करने के लिए ले लिए हैं। मैंने इन्हें छोटे छोटे पीसेस में करने के बाद जब तिल ब्राउन हो गए हैं तो उसमें मैंने जो गुड़ कूट के रखा था मैश करके, उसको मैंने इसमें डाल दिया। अब मैं इनको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। इसी के ऊपर जो मैंने थोड़े से ड्राई फ्रूट्स जो मैश किए थे, कूटे थे, वो भी मैं इसके ऊपर डाल दूँगी ताकि ये और हेल्दी हो जाए। उसके बाद इसका टेस्ट भी इनहेंस हो जाएगा। अब इनको आपको लड्डू बनाते टाइम जो दिमाग में चीज रखनी है, उस चीज को स्पेशली ध्यान रखें कि आप जैसे ही कढ़ाई से ये तिल और गुड़ का जो मिक्सचर है इसको उतारेंगे, हल्के हल्के गर्म होने पर ही आपको इसके लड्डू फटाफट से रेडी करने हैं, क्योंकि ठंडे होने के बाद ये चिपकेंगे नहीं और इसके लड्डू बनना इम्पॉसिबल हो जाएगा। दूसरी चीज, क्योंकि ये जब आप दोबारा अगर गर्म करने की कोशिश करेंगे तो गुड़ जल सकता है, जिससे ये बहुत ही सख्त हो जाएगा। तो जब ये हल्का गर्म हो तभी फटाफट से इसके लड्डू हमें बनाने हैं। इसके बेनिफिट्स इतने सारे हैं, क्योंकि ये जितने भी जॉइंट्स, जितने भी तरह के, किसी भी तरह के जॉइंट्स पेन है, उसके लिए बहुत ही बेनिफिट देता है। मैं खुद अपने लिए ये बेनिफिट के लिए ही अपने जॉइंट्स पेन के लिए बना रही हूँ, क्योंकि मुझे गंदी गंदी दवाइयाँ खाना पसंद नहीं है। इसलिए मैं ये सर्दियों का सबसे बेस्ट टाइम होता है कि आप इन बेस्ट टाइम में, सर्दियों के टाइम में इन लड्डुओं को बनाओ और अपने हर तरह के जॉइंट्स पेन का अगर आप दो महीने तक लगातार सुबह शाम इनको अपनी डाइट में शामिल कर लेंगे ना, तो आप अपने जॉइंट्स पेन में बहुत ही अच्छा रिलीफ फील करेंगे। और साथ ही साथ ये छोटे बच्चों से लेके बड़ा इंसान तक भी ले सकता है, बड़े बुजुर्ग तक भी ले सकते हैं, क्योंकि इसमें साथ साथ आपको आयरन भी मिलेगा और गंदी गंदी दवाइयों का टेस्ट लेने से तो अच्छा है ना कि हम इसे हेल्दी और टेस्टी लड्डू के साथ अपने जॉइंट्स पेन को दूर करें और आयरन ले, अपने आयरन की कमी को भी दूर करें।